बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे youtube channel StudentsMedia में। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं StudentsMedia youtube channel. Bihar विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर 21 से 24 के पार्ट थ्री के छात्र छात्राएं ज्यादातर कॉलेज में पार्ट थ्री में एडमिशन हो रहा है। कॉलेज लगभग वैसे छात्र छात्राओं का ही एडमिशन ले रही है जिनका पार्ट वन भी क्लियर है और पार्ट टू भी क्लियर है, लेकिन आप में से कई स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका पार्ट वन अभी तक के क्लियर नहीं हो पाया है या पार्ट टू में प्रमोटेड हो गए। बिहार विश्वविद्यालय पार्ट थ्री एग्जाम जो आपका कैलेंडर में मेंशन है, बिहार विश्वविद्यालय के एग्जामिनेशन कैलेंडर में 2024 में जो होना है वह मई के महीने में होना है। लेकिन मई से पहले बिहार विश्वविद्यालय को स्नातक का दो एग्जाम लेना होगा, जिसमें से एक तो परीक्षा कैलेंडर में मेंशन है 22 से 25 के पार्ट टू का, वहीं एक और एग्जाम होना है जो पार्ट वन स्पेशल एग्जाम होगा। आप में से वैसे छात्र छात्राएं जो पार्ट वन में प्रमोटेड हो गए थे वो 22 से 25 के साथ एग्जाम दिए थे, क्लियर नहीं हो पाया था, आप तमाम स्टूडेंट आपको पार्ट वन स्पेशल एग्जाम में बैठने का मौका दिया जाएगा। ये पार्ट वन स्पेशल एग्जाम कब होगा? मेरे हिसाब से मार्च में हो जाना चाहिए, लेकिन यूनिवर्सिटी अभी इस पर कोई जो है कि फिक्स डेट वगैरह अभी तय नहीं की है। बीच में जो है कि कुछ टेक्स्ट वगैरह वायरल हुए थे सोशल मीडिया पर, लेकिन वो आधिकारिक जो है कि वो स्टेटमेंट नहीं था। आधिकारिक स्टेटमेंट आएगा तो हम आपको बताएंगे। तो वैसे छात्र छात्रा जिनका पार्ट वन अभी तक क्लियर नहीं है वो पार्ट वन स्पेशल एग्जाम में बैठेंगे, क्लियर करेंगे। वहीं 22 से 25 के पार्ट टू का एग्जाम आपके पार्ट थ्री एग्जाम से पहले होगा। तो जो भी छात्र छात्राएं पार्ट टू में प्रमोटेड हो गए हुए हैं वो 22 से 25 के साथ एग्जाम देंगे, पार्ट टू क्लियर करेंगे। यदि कोई 21 से 24 का है पार्ट टू में पूरा फेल ही हो गया हुआ है तो एक साल उसको बैक होना पड़ेगा। 22 से 25 के साथ उनको पार्ट टू ऑल पेपर का एग्जाम देना पड़ेगा और 22 से 25 के साथ ही पार्ट थ्री का जब उनका एग्जाम होगा 22 से 25 वाले का, तो उनको पार्ट थ्री देना पड़ेगा। फेल होने के कंडीशन में होता है कि आपको एक साल बैक होना पड़ता है। प्रमोटेड होने का मतलब है कि कोई पेपर में आप फेल हो गए हैं लेकिन आपको यूनिवर्सिटी प्रमोट कर रही है, आपको आगे बढ़ा रही है आपके सेशन के साथ, आपको बैक नहीं कर रही है। फेल होने का मतलब है कि आपको एक साल बैक होना पड़ेगा। तो तमाम स्टूडेंट, यदि आपका पार्ट वन प्रमोटेड है या पार्ट टू प्रमोटेड है जिसके कारण पार्ट थ्री में एडमिशन अभी नहीं हो पा रहा है, तो कोई बात नहीं है। जब विश्वविद्यालय परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि जारी करेगी और विश्वविद्यालय उसमें यदि मेंशन करती है कि वैसे छात्र छात्राएं भी पार्ट थ्री का परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं जो पार्ट टू में प्रमोटेड है या जिनका पार्ट वन अभी तक के क्लियर नहीं है, तो इस स्थिति में आप तमाम स्टूडेंट उसी वक्त आपका एडमिशन हो जाएगा। तो चिंता की कोई बात नहीं है। यदि आपका पार्ट टू प्रमोटेड है तो फॉर्म भराने के समय भी एडमिशन हो जाता है। आप देख पा रहे हैं, ये देखिएगा तो पंडित उगम पांडे कॉलेज इन्होंने हाल ही में नोटिस जारी की है एडमिशन के लिए पार्ट थ्री में, लेकिन इन्होंने कंडीशन रखा है कि वैसे छात्र छात्राओं के ही हम पार्ट थ्री में एडमिशन लेंगे इक्कीस से चौबीस वाले का, जिनका पार्ट वन और पार्ट टू दोनों क्लियर है। यहाँ पर देखिए डॉक्टर कर्मात्मा पांडे ने बताया है कि स्नातक प्रथम खंड एवं अब देख पा रहे द्वितीय खंड जो कि इक्कीस से चौबीस के छात्र है, जो छात्र छात्राएं उत्तीर्ण है, यानी पार्ट वन और पार्ट टू दोनों में वो उत्तीर्ण है, प्रमोटेड वगैरह नहीं है, पार्ट वन पार्ट टू दोनों क्लियर है, वही छात्र छात्राएं यदि इस कॉलेज के है तो उनका पार्ट थ्री में एडमिशन हो जाएगा। उसके लिए कहा गया है कि तमाम स्टूडेंट उनको इस वेबसाइट पर जाना है। इस वेबसाइट पर जा करके जो आईडी पासवर्ड पहले से मिला हुआ है वो आईडी पासवर्ड का इस्तेमाल करते हुए पेमेंट कर देनी है। सत्ताईस से नौ मार्च के बीच में पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद जो स्लिप होगा पेमेंट वाला उसको प्रिंट आउट करवा लेना है और ये सभी कागजात के साथ कॉलेज में जो है कि वह विजिट करना है, सभी का हार्ड कॉपी जमा करना है। उसके बाद से उसका पार्ट थ्री में एडमिशन हो जाएगा। यदि आप इस कॉलेज के हैं, पार्ट टू में आप प्रमोटेड हो गए हुए हैं, इसलिए आपका पार्ट थ्री में एडमिशन नहीं हो रहा है, तो कोई बात नहीं है, इंतजार कीजिए। जब विश्वविद्यालय जारी करेगी परीक्षा फॉर्म भरने वाली नोटिस, तब जाकर के आपका पार्ट थ्री में एडमिशन भी हो जाएगा और उस वक्त आपका पार्ट थ्री का परीक्षा फॉर्म भी फिलअप हो जाएगा। कॉलेज जो है कि इसलिए अभी सभी जो है कि उत्तीर्ण छात्र छात्राओं का एडमिशन ले रही है ताकि जो कम से कम पास है उनका हो जाए, बाकी बाद में विश्वविद्यालय के आदेश के अनुसार सभी कॉलेज काम करेगी। तो आप देख पा रहे पंडित उधम पांडे का है। बाकी आप किसी कॉलेज से है, दूसरे कॉलेज से, तो आप अपने तो थोड़ा कॉलेज के भी कॉन्टेक्ट में रहिएगा, बाकी आप चैनल से कनेक्ट रहिएगा, जो भी अपडेट है हम आपको बताएंगे। एडमिशन यदि प्रमोटेड के कारण नहीं हो पा रहा है तो कोई बात नहीं, इंतजार कीजिए, जब विश्वविद्यालय नोटिफिकेशन जारी करेगी फॉर्म भरने के लिए तब जाकर के आपका एडमिशन हो जाएगा। पार्ट थ्री का फॉर्म है, देखिए मई मई में एग्जाम हुआ पार्ट थ्री का, तो अप्रैल में पार्ट थ्री का परीक्षा फॉर्म फिलअप करवा लिया जाएगा। लेकिन हाँ, दो एग्जाम अभी स्नातक वाला लेना है विश्वविद्यालय को, जिसके कारण देखिए हो सकता है कि कहीं टाइम पर न हो पाए, क्योंकि अभी फरवरी के महीने में ही फर्स्ट सेमेस्टर का पीजी वाला एग्जाम होने वाला था, जो कि कैलेंडर में शेड्यूल था, लेकिन वह शेड्यूल के हिसाब से नहीं हो पाया, वो लेट हो गया। तो आगे पीछे भी हो सकता है डेट, लेकिन हाँ एग्जामिनेशन कैलेंडर में जो मेंशन है उसी के हिसाब से आपको तैयारी करनी है, उसी के हिसाब से आप लोगों को फॉलो करके चलना है। बाकी आप लोग चैनल से अपडेट रहिएगा, हम आपको समय समय पर सारी रिपोर्ट देते रहेंगे। और WhatsApp Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिए ताकि सारी रिपोर्ट वहां पर भी ये सब ये सब जो है कि आपको फोटो वगैरह हो, अखबार का आर्टिकल वगैरह हो, कोई न्यू अपडेट जिसमें वीडियो नहीं बन पाती है वो भी आपको मिल जाए। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है WhatsApp Channel का, उससे भी ऐड हो जाइए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो देखने के लिए।